नमस्कार, प्रभासाक्षी के खास कार्यक्रम ChaiParSameeksha में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में रहेंगे हमारे साथ प्रभासाक्षी के संपादक नीरज कुमार दुबे जी और साथ ही साथ रहेंगे अनुराग गुप्ता। पिछले लगभग 14 तारीख के बाद से लगातार पाकिस्तान के खिलाफ भारत की जो एक तरीके से नीति है वो गंभीर और बहुत ज़्यादा एक तरीके से सीरियस होती जा रही है और यही कारण है कि फ़िलहाल पाकिस्तान विश्व में अलग थलग पड़ा हुआ है। यानी हम कह सकते हैं कि एक्शन में हिंदुस्तान बौखलाया पाकिस्तान।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। और आपने जो नीति की बात करी, चाहे आप देख लीजिए कि वो राजनीति हो, कूटनीति हो, आर्थिक नीति हो, हर तरीके से पाकिस्तान को सबक सिखाया जा रहा है। और जिन लोगों ने इस कायराना हमले को अंजाम दिया था, उस जैश की पूरी लीडरशिप को हमारी सेना ने मात्र 100 घंटे के अंदर उखाड़ फेंका है जम्मू-कश्मीर से। और आप देखिए कि जो हमारी सरकार ने जो आयात निर्यात वहाँ जो वहाँ से एमएनएफ का जो दर्जा था वो वापस लिया, जो ड्यूटीज़ हैं वो 200% तक बढ़ा दी। अब आप देखिए कि पाकिस्तान का जो माल है जो इंडिया आता था वो ट्रकों में भरा पड़ा है, उसके व्यापारी परेशान हो रहे हैं। जो हमारी जो पूर्वी तीन नदियां हैं उनका जो हमारा जल जो उधर अभी पाकिस्तान को जा रहा है वो उसको रोकने की और खासतौर पे जम्मू-कश्मीर और पंजाब को की ओर मोड़ने की बात कही जा रही है। तो ये सब ऐसी कवायदें चल रही हैं कि पाकिस्तान हर तरीफ, तरीक, तरीके से मतलब वो उसको परेशानी में पड़ गया है। और आप इसी का कुछ नतीजा कह सकते हैं कि जो हाफिज सईद है उस और उसका जो संगठन है जमात उद दावा और उसका एक फाउंडेशन है, उस पर प्रतिबंध लगाने की बात की गई। लेकिन ये जो प्रतिबंध है, इस तरीके के प्रतिबंध उस समय भी लगे थे, हमें भूलना नहीं चाहिए। जब मुंबई हमला हुआ था उस समय भी भारत ने पठानकोट के बाद भी होता और मुंबई हमले के बाद जब पूरी दुनिया का प्रेशर था पाकिस्तान पे, तो पाकिस्तान ने थोड़ा सा इससे भी आगे बढ़कर एफआईआर तक भी कराई थी।
पठानकोट के बाद भी हुआ था ऐसा।
और आपने देखा था कि लखवी को और जो हाफिज सईद है उसको उनको उनको नज़रबंद भी किया गया था। लेकिन ये सब सिर्फ छद्म है, आंखों में धूल झोंकने जैसी बात होती है। वो वो अगर नज़रबंद रहते हैं तो वो ज़्यादा सुविधा भोग रहे होते हैं वहाँ पर। और आज तक वहाँ की पाकिस्तानी अदालतें हैं कोई फैसला नहीं कर पाई हैं मुंबई हमले के मामले का, जबकि डेविड हेडली ने सारी जानकारी दी थी यूएस कोर्ट को, यूएस ने सारी जो सबूत दिए थे, भारत ने सारे डोजियर सौंपे थे। पाकिस्तान हमेशा दोमुही बातें करता है और अभी भी इस मामले में भी वो अपनी संलिप्तता से इनकार कर रहा है। लेकिन अगर वो इनकार कर रहा है तो आप ये देखिए कि भारत की एक बहुत बड़ी जीत है कि संयुक्त राष्ट्र ने जो प्रस्ताव पारित किया है पुलवामा हमले की निंदा करते हुए, उसमें जैश ए मोहम्मद का नाम है, उस आतंकवादी संगठन का नाम है।
हम्म।
भारत की बड़ी जीत है क्योंकि भारत ने जो प्रस्ताव की रूपरेखा रखी थी उसी प्रस्ताव को पारित किया है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने, और सुरक्षा परिषद ने जैश ए मोहम्मद का नाम लिया है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जैश ए मोहम्मद पाकिस्तान आधारित है और जो हाफिज सईद है और जो मसूद अजहर है वो उसका मुखिया है।
हम्म। अच्छा अनुराग, आपसे ये सवाल बनता है क्योंकि जिस तरीके से सर ने जिक्र किया कि एमएनएफ का स्टेटस उसका ले लिया गया, उसके अलावा जो आपका ये है तीन नदियों का पानी जो अब तक दोस्त की वजह से भारत अपने हिस्से का पानी उसे दिया करता था, उसे भी रोक लिया गया है। उसके बाद ये
और वो भी तब कि जम्मू कश्मीर में कई बार सूखा पड़ा, अगर वो पानी हम इधर रोक सकते
बिल्कुल।
हम्म
तो इधर इधर इधर
जम्मू कश्मीर की आप
बिल्कुल बिल्कुल
इधर लाते तो फायदा होता। हालांकि अभी भी इस काम को करने में बरसों लगेंगे। जो नदी का पानी मोड़ना कोई आसान काम नहीं है, कोई पाइप नहीं है कि आपने वो मोड़ दिया।
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन नितिन गडकरी पे सबको भरोसा है। आ, तो आपके पास इसलिए आ रहा था क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान में बॉर्डर पर देखिए छुहारे और खजूर पड़े हुए हैं, उसका कोई खरीदार नहीं है और यहाँ के कई व्यापारिक संगठनों ने पा, पाकिस्तान के सामानों का बहिष्कार कर दिया है। इवन पाकिस्तान में टमाटर और भिंडी की कीमत 200 और 400 रुपये के जी हो गई है।
बिल्कुल
अब ऐसी स्थिति में बूंद बूंद को अब पानी के लिए भी तरसेगा पाकिस्तान।
देखिए ये सारी चीज़ें तो बिल्कुल होने वाली थी, क्योंकि अगर आप आ, आपने जो बातचीत की टमाटर और सामान की बात की, तो जो भारत के व्यापारी संगठन उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि हम अपना सामान बिल्कुल भी पाकिस्तान नहीं भेजेंगे, भले ही हमें भूखा क्यों ना मरना पड़े।
हम्म बिल्कुल।
और अब बात सुरक्षा की है, और तो ऐसे में टमाटर भी हमारे देश से बाहर नहीं जा रहे हैं और ना उनका सामान हमारे पास वापस आ रहा है। तो ऐसे में पाकिस्तान कहीं ना कहीं अलग थलग पड़ ही चुका है, जैसे सर ने बोला। लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान इसके बाद चुप नहीं बैठने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा से कायराना हरकत करता रहा है। आप चाहे वो छब्बीस ग्यारह हमला देख लीजिए, उससे पहले देख लीजिए, जिस तरह से चालीस सीआरपीएफ के जवान शहीद हुए हैं, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली हालत है। वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई उसकी तरकीब सोच रहा होगा कि किस तरह से भारत को पर फिर से हमला किया जाए ताकि इनको फिर से अलग थलग कर दिया जाए।
बिल्कुल।
और ये नहीं जान रहा भारत की, पाकिस्तान के भारत की यही सबसे बड़ी मजबूती है कि भारत के अंदर जो भारतीय युवा हैं, भारत, भारत की जो ताकत है, भारत के जो नागरिक है, वो आज सब सरकार के साथ खड़े हैं, सेना के साथ खड़े हैं, चाहे कुछ भी हो जाए भारत अलग थलग नहीं पड़ने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि पूरा विश्व हमारे साथ खड़ा हुआ है।
बिल्कुल।
और जिस तरह से अपडेट्स आ रही थी पिछले कुछ दिनों से कि सोशल मीडिया पे के जरिए जैसे मोहम्मद एक और हमले की तैयारी कर रहा है और ये कहा जा रहा था कि सिविलियन गाड़ी के जरिए एक बार फिर से वो सीआरपीएफ पर हमला करने वाला है।
बिल्कुल।
तो ये तमाम जिस तरह की खबरें थी, उसके बाद जो हमारी सिक्योरिटीज़ है वो और भी ज़्यादा अलर्ट हो गई हैं और जगह जगह पर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है।
हम्म।
जम्मू कश्मीर में जिस दिन से यह हमला हुआ चौदह फरवरी के बाद से लगातार सर्च ऑपरेशन चल रहे हैं और कई सारे आतंकी मुठभेड़ में मारे भी गए हैं। आपको याद हो कि बीते दिनों सोपोर में भी शुक्रवार के दिन सुबह सुबह मुठभेड़ हुई, जिसमें तीन से चार आतंकी छुपे होने की घटना थी और जिसके बाद से तलाशी अभियान लगातार जारी है और एक एक आतंकी को ढूंढ ढूंढ कर उसका सफाया किया जा रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल, आज उत्तर प्रदेश में भी शुक्रवार की बात है कि वहाँ दो देवबंद में वहाँ पर जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी गिरफ्तार किए गए हैं। सर, आपके पास आना चाहता हूँ क्योंकि जैश ए मोहम्मद की बात हो रही है तो मजहर आएगा ही। ऐसे में फ्रांस एक बड़ा रोल अब निभा रहा है भारत के लिए। क्या फ्रांस जो संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद में मजूर असद पर वो प्रतिबंध लगाने की बात कहेगा, चाइना इस बार उसकी बात मानेगा?
देखिए, मान सकता है, और लेकिन और नहीं भी मानता तो ये हमारी भारत की जो कूटनीतिक विजय तो है ही कि हमारी तरफ से कोई दूसरा प्रस्ताव रखने के लिए, और वो भी वीटो पावर वाला देश प्रस्ताव रखने के लिए खड़ा हुआ है।
हम्म।
ऐसा हमने कभी पाकिस्तान के लिए तो नहीं देखा कि कोई वीटो पावर वाला देश उसके लिए प्रस्ताव रखा।
बिल्कुल।
ठीक है, चाइना उसका बचाव करता है लेकिन उसकी तरफ से प्रस्ताव नहीं रखता है, ये भी एक सत्य है। और फ्रांस से हमारे जो संबंध हैं वो प्रगाढ़ हैं। और आप देखिए कि सिर्फ फ्रांस से नहीं, हमारे कई देशों से पिछले अगर कुछ वर्षों की बात करें तो हमारे जो द्विपक्षीय संबंध हैं प्रगाढ़ हुए हैं। आप देख सकते हैं कि जिस तरह से अभी यूएई से हमारे जो संबंध प्रगाढ़ हुए, आप जो दक्षिण कोरिया है उसने सर्वोच्च अपना जो शांति पुरस्कार है वो भारत के प्रधानमंत्री को दिया।
हम्म।
तो ऐसे बहुत से देश हैं जो कि भारत के साथ खड़े हैं आतंकवाद के खिलाफ एकजुटता के मामले में। और ये जहाँ पर कूटनीतिक विजय है, वहीं आप देखिए कि चाहे यूरोपीय संघ का जो व्यापार परिषद हो या अन्य जो व्यापार परिषद हैं वो भी अब पाकिस्तान पर बैन लगाने की बात कर रही हैं। ये पाकिस्तान को आतंकवाद के खिलाफ ठोस कार्रवाई करने के अगर नहीं करता है तो उस पर बैन लगाने की बात कर रही है। तो ये भारत की विजय है, भारत की शक्ति को देखते हुए ये सब हो रहा है। दूसरी तरफ हम इसका भी जिक्र करना चाहेंगे कि हमारी जो सेना है उसका जो शौर्य है, आप देखिए कि 100 घंटे के अंदर बदला लिया गया है। और साथ ही आपने इससे पहले शायद ही कभी सेना की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बयान सुना हो, सेना ने इतनी सख्त चेतावनी कभी नहीं दी कि जम्मू कश्मीर में आप अगर बंदूक उठाएंगे तो आपको मौत को, आपकी मौत निश्चित है।
बाकायदा वहां के महिलाओं को
बाकायदा बाकायदा
बोला
बोला गया कि आप अपने
हाँ,
गया कि अपने बेटों को वापस
बच्चों को बुलाइए,
बच्चों को बुलाइए वरना वो अगर बंदूक उठा ली है और कश्मीरियों के विरोध में बंदूक उठाई है, भारत के विरोध में बंदूक उठाई है तो उसको गोली लगेगी, वो मारा जाएगा।
बुलाइए।
ये एकदम स्पष्ट सेना ने पहली बार इतना इतना ये एक बहुत बड़ा बयान है सेना की तरफ से।
बिल्कुल।
और आ, हमारे जो आप देखिए चाहे सीआरपीएफ हो, सीआरपीएफ ने भी कहा है कि हमारे जो सुरक्षा बलों की जो हमारी जो शहादत हुई है वो व्यर्थ नहीं जाएगी, एक गंभीर बदला लिया जाएगा। प्रधानमंत्री साफ साफ कह चुके हैं कि जो आग आपके दिल में धधक रही है वो मेरे दिल में भी धधक रही है। कल गृह मंत्री, गुरुवार को गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भी कहा है कि धैर्य रखिए, समय आने पर जो जवाब दिया जाएगा।
जवाब दिया जाएगा।
जो देश है वो विश्वास कर रहा है, क्योंकि पहले भी उरी के मामले में भी ठीक है थोड़ा समय लगा था, लेकिन ये शायद हमें जो आम नागरिक है उनको लगता है कि समय क्यों ले रही है सरकार, लेकिन जो सुरक्षा चुनौतियां होती हैं या आपको कोई कार्रवाई करनी है तो उस पर बहुत से पहलुओं पर विचार करना होता है। और सेना या कोई सरकार तभी कोई ऐसा कदम उठाती है, बड़ा कदम उठाती है जब पूरी तैयारी कर ले।
ऐसा ना हो कि उल्टा पड़ जाए तो और जगह हंसाई होती है।
मगर सर जिस जिस तरह से आपको याद हो गुरुवार के दिन कांग्रेस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीधे तौर पर सरकार पर ही हमला बोल दिया। एक तरफ पूरा देश आज सरकार के साथ खड़ा है, भारतीय सेना के साथ सरकार खड़ी हुई है और ऐसा माना जा रहा था विपक्ष भी सरकार के साथ और सेना के साथ खड़ी, लेकिन जिस तरह से गुरुवार के दिन सीधे तौर पर कांग्रेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर ही हमला बोलते हुए ये कह दिया कि जिस वक्त शहीद हो रहे थे जवान उस वक्त वो सैर सपाटा कर रहे थे और आज जब देश दुखी है तब वो दूसरे देश में जाकर पुरस्कार बटोर रहे हैं।
नहीं देखिए ये आ, इसका मुझे लगता है कि शायद बीजेपी की तरफ से जवाब दिया गया है। बीजेपी ने इसके जवाब में ये कहा है कि प्रधानमंत्री उस दिन जिस दिन हमला हुआ उस दिन उत्तराखंड में भारी बारिश में के बीच फंसे हुए थे, उनको तीन से चार घंटे हवाई अड्डे पर वो रुकना भी पड़ा, इंतजार करना पड़ा।
हम्म।
उसके बाद वो सड़क मार्ग से निकले और उसके बाद बरेली के आसपास से उन्होंने विमान यात्रा से वो दिल्ली पहुंचे। तो और ये भी बताया गया कि सड़क मार्ग से इतनी लंबी यात्रा कोई प्रधानमंत्री करता नहीं है, लेकिन वो उन्होंने करी और वहाँ पर उनको एक जनसभा को संबोधित करना था, उन्होंने फ़ोन से ही किया क्योंकि वो वहाँ पर वो पहुँच नहीं पाए थे। उसी दिन फुटेजेस जारी हुई थी प्रधानमंत्री के ये सब जो वो बारिश में फंसे थे। अब सवाल आता है कि जो दक्षिण कोरिया का वो आप, उन्होंने कहा है कि आप विदेश यात्रा में क्यों चले गए।
जी।
कोई जो प्रधानमंत्री का कार्यक्रम है वो कोई एक दिन पहले, दो दिन पहले, हफ्ते भर पहले फिक्स होता नहीं है, वो उसके बहुत एडवांस में कार्यक्रम चलते हैं। और जब कोई राष्ट्र, अगर मान लीजिए हम हमारा जो सर्वोच्च पुरस्कार है, अगर हम जैसे अब दक्षिण अफ्रीका के, के किसी प्रधानमंत्री को या राष्ट्रपति को देना चाहते हैं तो हमारा सर्वोच्च पुरस्कार लेने अगर वो नहीं आए तो हमारे सर्वोच्च पुरस्कार की को आपका अपमान हो जाएगा। अब अगर जो दक्षिण कोरिया का सर्वोच्च शांति पुरस्कार है, ठीक है, भारत में इस समय जो दुख की स्थिति है, लेकिन भारत रुका नहीं है, भारत रुक नहीं सकता है। भारत ने शोक मनाया, लेकिन जैसा कि बीजेपी ने भी कहा है कि अगर हम सब कुछ ठप कर दें तो यही तो आतंकवादी चाहते हैं कि भारत को हमने इतनी बड़ी चोट दी कि भारत रुक गया, भारत के प्रधानमंत्री का बाहर जाना रुक गया, तो हम उनको उनको कोई उत्सव मनाने का हम मौका नहीं देना चाहते।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और अगर हम हमारे प्रधानमंत्री वहाँ जाने से मना कर देते या उनका कार्यक्रम टल जाता, उन, और क्योंकि पुरस्कार ऐसी चीज़ है जिसको मिल रहा है वही जाता है तो ज़्यादा बड़ी बात होती है। आप किसी को भेज के आप ऐसा तो नहीं कि आपने वहाँ से वो मंगा ली कि ठीक है अब आप चले जाएं तो आप ले आएँ।
नहीं, मगर एक तरफ दूसरी दलील ये भी थी कि चौदह फरवरी के दिन जब आ, हमला हो रहा था उस वक्त कर्नाटक में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह रैली को संबोधित कर रहे थे और उसके बाद हमला चल रहा था, उसके बावजूद वो राम मंदिर मुद्दा उछाल रहे थे।
इस नहीं देखिए ये आ, हम समय देख सकते हैं, मुझे लगता है कि तीन सवा तीन बजे के आसपास ये हमला हुआ था। और अगर
तीन बज के सैंतीस मिनट,
खबर खबर जो आई थी वो तीन बज के पचपन मिनट के आसपास आई थी।
जी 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 जी
लेकिन सैंतीस मिनट पर हमला हुआ था,
हम्म।
जी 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 तो ये जो जब क्या होता है कि आपने भी देखा होगा उस दिन खबरों को, आप भी उस समय गहराई से मॉनिटर कर रहे थे खबरों को। पहले आई थी शुरुआत में कि आठ हमारे सुरक्षा बल शहीद हुए और उसके बाद फिर खबर आई कि हमारे दस जवान, फिर पंद्रह, फिर अठारह, फिर ऐसे ऐसे संख्या देर रात तक वो चवालीस हो गई थी।
जवान शहीद हुए जी।
तो मुझे लगता है कि शायद जो हमारा जो खासतौर पर राजनीतिक दलों के नेता हैं, शायद उनको जब तक वो रैलियां कर रहे थे पाँच छः बजे तक इस हमले की भयावहता की पूरी तरह से जानकारी नहीं थी, वरना कोई भी ऐसा राजनीतिक दल हमारे देश में नहीं है जो कि सेना या सुरक्षा बलों की अगर कोई साथ कोई ऐसी बड़ी घटना हो जाए तो उस पर राजनीति करेगा।
हम्म।
लेकिन ये भी एक दुखद बात रही, जैसा आपने कहा भी कि वो कांग्रेस ने या बीजेपी ने जो इस मुद्दे पर राजनीति शुरू करी है, तो ये दुखद बात भी रही कि हमले के सिर्फ हफ्ते भर बाद राजनीति शुरू हो गई इस पर। और जो सबसे ज़्यादा दुखद बात यह है कि चाहे वो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हों, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू हों, ये लोग ऐसा लग रहा है कि भारत के प्रधानमंत्री से ज़्यादा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के बयानों पर विश्वास कर रहे हैं।
विश्वास कर रहे हैं, बिल्कुल।
बिल्कुल, आप देखिए, आप देखिए ममता बनर्जी ने तो टाइम पर सवाल उठा दिए कि आ, जिस तरीके से उन्होंने सवाल उठाए, ऐसा लग रहा है कि उनका ये साफ-साफ आरोप था कि भारत और भारत के प्रधानमंत्री ने ही तो वो हमले नहीं करवाए हैं।
टाइम पर
लेकिन आ, सात दिन अगर राजनीतिक दल चुपचाप रहे तो चुनाव है, अब उससे ज़्यादा कितना चुपचाप रह सकते थे, तो राजनीति तो करना ही था।
जी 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 जी।
अनुराग, हम आपके पास इसलिए भी आ रहे हैं क्योंकि आप जिस तरीके से माहौल पाकिस्तान के खिलाफ बनता जा रहा है भारत में, अब देखिए आई जो आईओसी है उसने आज ये कह दिया है कि आने वाले वक्त में जिस तरीके से तीरंदाजी खिलाड़ियों को भारत नहीं आने दिया गया, उसके बाद से तमाम अब से 20 वर्ष बाद तक जो भी खेल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत में आयोजित किए जाने थे, उन तमाम चीज़ों के विषय में सोचना आईओसी ने बंद कर दिया है।
जी। वो अब
तो भारत के लिए बड़ा झटका है ये भी।
बंद कर दिया है। बिल्कुल भारत के लिए बड़ा झटका है, लेकिन आप ये देखिए कि हम इस झटके को एक हिसाब से सह सकते हैं क्योंकि अभी हमारा हम हमारा देश आतंकवाद के खिलाफ लड़ रहा है।
हम्म।
अगर ऐसे में अगर कोई दूसरा देश हमारे मुल्क में आता भी है और उसके साथ कोई अप्रिय घटना घट जाती है तो उस समय हमारी ज़्यादा बदनामी होगी, हम दूसरे राष्ट्रों के सामने हम सर दिखाने लायक नहीं रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे में आ, ये इसको मैं झटके के तौर पर नहीं देखता हूँ। अगर आईओसी ने आज हमें भले ही बीस साल के लिए आ, क्यों ना वर्ल्ड कप होने के तम
तमाम अंतर्राष्ट्रीय खेल से हमें अलग करने की कोशिश।
अलग कर दिया, लेकिन इस पर पुनर्विचार हो सकता है। आप देखिएगा एक दो साल बाद ऐसी नीति निकाल के लाएंगे भारतीय खेल मंत्रालय, ऐसा नीति निकालेगा कि दोबारा से यहाँ विश्व कप की संभावनाएं जो हैं वो प्रबल हो जाएंगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसको आप अलग थलग होकर बिल्कुल भी मत देखिए, क्योंकि आज हमारा देश को ज़रूरी है कि हम पाकिस्तान को किस तरह से जवाब दें, पहले हमें उसके बारे में विचार करना चाहिए। और बाकी ये सारी चीज़ें मैं खेल मंत्रालय और राज्यवर्धन सिंह राठौर पर छोड़ता हूँ, क्योंकि वो इस चीज़ के लिए हल जरूर निकालेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। सर आखिरी में, क्योंकि सवाल हम अपने इस कार्यक्रम के आखिरी पड़ाव में हैं, युद्ध वाकई विकल्प है?
देखिए, युद्ध कोई समाधान नहीं है, लेकिन ये पाकिस्तान के साथ बातचीत से भी समाधान नहीं निकल सकता है, ये भी बात साबित हो चुकी है।
हम्म।
तो पाकिस्तान ऐसा देश है और जो जन भावनाएं हैं, जन भावनाएं यही हैं कि इनको सबक सिखाना चाहिए, और सबक कैसे सिखाना चाहिए कि आपको सर्जिकल स्ट्राइक से कुछ बड़ा करके दिखाना चाहिए, ये जन भावना है इस समय देश में।
हम्म।
और मुझे लगता है कि शायद ऐसा ही कुछ सरकार करेगी जो जनभावनाओं के विपरीत नहीं जाएगी।
बिल्कुल।
तो इसके लिए आर्थिक और राजनीतिक तौर पर दोनों तरह से उनको प्रेशर बनाने की भी जरूरत है।
जी बिल्कुल, आर्थिक और राजनीतिक दोनों तरह से बनाया जा रहा है, कूटनीतिक स्तर पर बनाया जा रहा है। और अब शायद पाकिस्तान की जो सेना है वो भी ये समझ चुकी है कि कुछ ना कुछ होने वाला है।
बिल्कुल।
और इसीलिए उसने जो पाकिस्तान के अस्पताल हैं उनको कह दिया कि 25 परसेंट जो बेड हैं वो आप सेना के लिए रिजर्व रखें, क्योंकि अगर कैजुअलिटीज़ होती हैं तो उनको भेजा जाएगा अस्पतालों में। जो सीमाई इलाकों में अपने जो साजो सामान उसने इकट्ठा करना शुरू कर दिए हैं। कुछ अंदेशा पाकिस्तानी सेना को है।
बिल्कुल।
लेकिन एक और खबर जैसे आ रही है कि जैसे मोहम्मद कश्मीर में अपना दूसरा कमांडर लाने की फिराक में बैठा हुआ है, और ऐसा कुछ लोग कह भी रहे हैं, सूत्र बता रहे हैं कि वो कमांडर कश्मीर में दाखिल होने की फिराक में बैठा ही हुआ है और आ, उसका नाम शायद अबू बकर बताया जा रहा था।
लेकिन
जी जी, नहीं, ये चाहे अबू बकर हो, अबू चकर हो, जो भी हैं, लेकिन इसमें एक चीज़ साफ है, हमारी सेना का आप अगर हम पिछले, वैसे तो हमारी सेना पराक्रमी शुरू से है, लेकिन अगर हम पिछले दो साल के उसके पराक्रम को देख लें तो जैसे मोहम्मद का या जो हिजबुल मुजाहिदीन का जो कमांडर होगा उसकी जो नियुक्ति होती है वो महीने डेढ़ महीने के लिए होती है। ये पद पे पद पे हमेशा वैकेंसी रहती है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो ऐसी संगठन है, वो ऐसा संस्था है जहाँ पर नौकरी हमेशा खाली रहती है। खैर आखिरी में क्योंकि इस सप्ताह एक पाँच दिन बाद इमरान खान ने अपना स्टेटमेंट जारी किया, उस पर एक मिनट का चर्चा तो बनता है। इमरान खान का स्टेटमेंट कैसे देखते हैं ओवरऑल?
<laughs> वो तो बिल्कुल आप देखिए कि उसमें ऐसा लग रहा था कि बस वो जो स्क्रिप्ट सामने दी गई है उसको पढ़ रहे हैं।
सेना ने लिखा था या आईएसआई ने लिखा था?
सेना ने सेना ने ही लिखा था और वो जो आईएसआई है वो भी सेना का ही अंग है वहाँ पे, तो सेना ने ही लिखा था और बिल्कुल थोड़ा सहमे से पढ़ रहे थे, लग रहा था आसपास कुछ लोग खड़े हैं तो वो कुछ और ना बोल दें, इसलिए वो बस वो बिल्कुल ध्यान से एक एक शब्द बोल रहे थे।
मगर इसमें सबसे बुरा ये लगा कि ये वही इमरान खान थे जो प्रधानमंत्री बनने के वक्त ये जता रहे थे कि हमें भारत के साथ रिश्ते अपने अच्छे करने हैं, और उन्होंने एक बार भी निंदा नहीं की पुलवामा हमले की, जिस आ, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो अपनी आवाम के लिए ये संदेश संदेश बता रहे हों कि बाजू वाले मुल्क में जो कुछ हुआ हमसे उसमें उससे हमको ज़्यादा भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है, हाँ हम इससे अलग थलग हैं। और वो ये दिखाना चाहते हैं कि आ, उन्होंने हल्के स्वर में ना भारत को कहीं ना कहीं चेतावनी भी दी है कि अगर आप कुछ करेंगे तो हम उसके लिए तैयार हैं। तो क्या आपको लगता है कि इमरान खान अपने आप को ज़्यादा ही महत्व देने लगे हैं भारत से ज़्यादा?
नहीं देखिए, इमरान खान और यह हो चाहे पाकिस्तान की सरकार का कोई भी हो, पाकिस्तान की सेना का कोई हो, बहुत ढीठ लोग हैं और इनको भारत से सीखना चाहिए। जैसे आपने कहा कि उन्होंने निंदा नहीं करी, आपको याद होगा कि पाकिस्तान में स्कूल में जब हमला हुआ था पेशावर के स्कूल में, और वो जो प्रांत है वहाँ पर इमरान खान की पार्टी ही सत्ता में थी उस समय जब ये हमला हुआ था, पीटीआई सत्ता में थी, और जब वो हमला हुआ था भारत भी उससे उतना ही गमगीन था।
पेशावर पेशावर हमला। पीटीआई।
भारत के स्कूलों में, भारत की सड़कों पर कैंडल मार्च निकले थे, प्रार्थ, विशेष प्रार्थनाएं की गई थी। पाकिस्तान को सोचना चाहिए कि भारत ने तब क्या किया था, आप निंदा तक नहीं कर सकते, दुख तो ज़्यादा आना दूर की बात है आपके लिए।
खैर, एक कहावत है कि मतलब बांस का कोपर लेड़ के कोपर से नहीं मानता है, ये भोजपुरी कहावत है। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए हमारी वेबसाइट www.prabhasakshi.com देखना ना भूलें। हमारे साथ थे कार्यक्रम में प्रभासाक्षी के संपादक नीरज कुमार दुबे जी और साथ ही साथ अनुराग गुप्ता। तो अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।